Now let's discuss about the yoga philosophy. Yoga is originated from the Vedas and it's very oldest scripture of India and systematical presented by Patanjali in Yoga Sutra. Yoga Sutra में इसको प्रेजेंट किया गया था पतंजलि के द्वारा। और कब किया गया था? अराउंड 150 बीसी। देखो, इसको रिमेंबर रखना कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि आप रामदेव को सब जानते हैं जिनके बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो पतंजलि के नाम से है। तो ऑब्वियसली तो इनको प्रेजेंट किसने किया? पतंजलि ने किया। और yoga, रामदेव जी क्या करते हैं? yoga सिखाते हैं। तो इन दोनों चीज़ों को आप याद रख सकते हैं इजीली। इनके फाउंडर, इनके फाउंडर हैं हिरण्यगर्भ। तो हिरण्यगर्भ जो थे वो इनके फाउंडर थे। और yoga साइंस, ये बहुत ही अच्छी साइंस होती है। yoga जो फिलोसफी होती है वो हमारी जो संख्या के जो 25 एलिमेंट्स हैं उनको कवर करती है। बट yoga में एक और ऐड ऑन हो जाता है element, that is known as God, क्योंकि संख्या में कहीं भी गॉड का जिक्र नहीं किया गया है। बट यहाँ पर उन 25 एलिमेंट्स के साथ साथ क्या किया गया है, एक एलिमेंट जो कि गॉड है उसको इंक्लूड किया गया है। उसके बाद जब हम इसकी बात करते हैं, यहाँ पर भी डुअलिस्टिक प्रिंसिपल को यूज़ किया गया है। जो मेटाफिजिक्स है इसकी वो क्या है, डुअलिस्टिक प्रिंसिपल पर बेस्ड है, यानी कि पुरुषा और प्रकृति को ये भी मानते हैं। पुरुषा जो कि कॉन्शियसनेस प्रिंसिपल है और प्रकृति जो क्या है, मैटर, जिसके बारे में हम बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी संख्या में। उसके बाद जब हम इसकी मेटाफिजिक्स की बात करते हैं तो क्या क्या आते हैं, यानी कि yoga क्या है, थियस्टिक फिलोसफी है। थियस्टिक थी, जो जब बात करते हैं थी की तो वो किससे रिलेटेड होता है, हमेशा गॉड से रिलेटेड होता है। तो जो गॉड है वो क्या है, इसमें एक मेन एलिमेंट है। गॉड क्या है, ओमनिसेंट है, ओमनीपोटेंट है, ओमनीप्रेजेंट है। ओम का सिंबल दिया है इन्होंने, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं सेवन चक्रास का सिंबल है इनका, ठीक है, और ओम का सिंबल है। तो इन पर फोकस किया है इन्होंने, ये इनकी मेटाफिजिक्स कहती है। उसके बाद इनकी एपिस्टेमोलॉजी क्या करती है, एपिस्टेमोलॉजी yoga क्या है, मॉडिफिकेशन है चित्तावृत्ति निरोध, ठीक है, इसका मॉडिफिकेशन बताया गया है इसकी एपिस्टेमोलॉजी में। एपिस्टेमोलॉजी क्या होती है कि कहाँ से नॉलेज मिलती है, तो yoga के थ्रू, समाधि के थ्रू, मेंटल स्टेट जो है उसके कांटेक्ट में आकर क्या करते हैं, जब yoga करते हैं, जब ध्यान में ध्यान करते हैं बैठकर, ठीक है, समाधि पे बैठते हैं तो क्या होता है, कंसंट्रेशन बढ़ती है, माइंडफुलनेस बढ़ती है। तो उससे क्या होता है, इंद्रियों के थ्रू ज्ञान बढ़ता है, हमारा मन शांत होता है, डिफरेंट डिफरेंट हमें बहुत सारी चीज़ों के एलिमेंट्स जो हैं उनके बारे में पता चलता है, ठीक है। तो ऑब्वियसली हम सबने कितनी बार सुना है कि अपनी हेल्दी बॉडी के लिए हमें क्या करना चाहिए, yoga करना चाहिए। तो ये बहुत ही अच्छा होता है हमारे चित्तवृत्त के लिए, उसको निरोग रखने के लिए, हर एक तरह की डिजीज़ से बचने के लिए। तो जो है इन्होंने क्या कहा है कि तीन तरीके से क्या हो सकती है, प्रमाणास जो है, राइट जो कॉग्निशन है, जो नॉलेज है उसको पा सकते हैं, जो कि हमारी बिल्कुल सेम संख्या में है। परसेप्शन, इन्फ्रेंस और वर्बल टेस्टिमोनी मिलती है अकॉर्डिंग टू yoga. उसके बाद फाइव लेवल बताए गए हैं मेंटल लाइफ के, और वो क्यों कौन कौन से हैं। रेस्टलेस, ये बिल्कुल लोवेस्ट लेवल होता है, और इस ये क्या होता है, मेंटल लाइफ को फुल ऑफ राजस गुना, राजस गुना से फुल ऑफ होता है। उसके बाद सेकंड होता है टॉर्पेड, जो कि इग्नोरेंस को लीड करता है। ड्यू टू द तामस गुना पर्सन फील स्लीपी, लेजीनेस, तो वो पर्सन को क्या फील होता है, बहुत ही आलसी एक तरह से हो जाता है पर्सन। उसके बाद डिस्ट्रैक्टेड, जब रेस्टलेस हो जाते हैं, जब किसी चीज़ की वजह से क्या होता है, डिस्ट्रैक्ट होता है किसी भी इंसान को, इसलिए कहते हैं कि मेडिटेशन करो, डिस-, जो डिस्ट्रैक्शन है उससे बचने के लिए मेडिटेशन करनी चाहिए। उसके बाद आता है कंसंट्रेटेड, ये क्या होता है, सेकंड हाईएस्ट लेवल होता है माइंड का। एक तरह से हम इनको जो हाईएस्ट लेवल में टू लेते हैं हम, एक तो रिस्ट्रिक्टेड और एक कंसंट्रेटेड। यहाँ पर कंसंट्रेशन बहुत बढ़ जाती है जो कि डोमिनेटेड होती है सत्व राजस तामस गुणा से, ठीक है। उसके बाद जो रिस्ट्रिक्टेड है, यहाँ पर क्या होता है, अपने माइंड पर पूरा प्रॉपर तरीके से इंसान का क्या हो जाता है, कंट्रोल हो जाता है, माइंड मॉडिफिकेशन बिल्कुल प्रॉपर वर्क करती है यहाँ पर, और योगिक लाइफ हो जाती है एक इंसान की। तो ये सबसे हाईएस्ट लेवल होता है। अब yoga philosophy की एक्सियोलॉजी किसके साथ डील करती है, यानी कि जो एथिक्स हैं, वैल्यूज़ हैं, वो कैसे होने चाहिए, नॉन वायलेंस को फॉलो करें, truthfulness, celibacy, non stealing, love, friendship, ये सब इसकी एक्सियोलॉजी डील करती है। जिसके साथ अब yoga जो फिलोसफी है वो किस पर फोकस करती है, एम्फेसाइज करती है, reality is unchanging and unmoving, कि रियलिटी क्या है, रियलिटी को चेंज नहीं किया जा सकता और वो अनमूविंग है, जो कि एक तरह से संख्या से रिलेटेड है। संख्या फिलोसफी भी यही कहती है कि रियलिटी क्या है, अनचेंजेबल है, ठीक है, उसको मूव नहीं किया जा सकता। अब जो हमारे साथ चक्रास होते हैं उनके थ्रू आप इन सात योगास को याद रखना, इनके टाइप और इनके क्या-क्या वर्क होते हैं, किस तरह से वर्कआउट करते हैं, तो ध्यान से देखें। सबसे पहले हम बात करते हैं ज्ञान yoga, तो yoga ऑफ विजडम, यानी कि जहाँ पर बात करते हैं विचारों की, ठीक है। उसके बाद होती है भक्ति yoga, जहाँ पर क्या होता है, डिवोशन यानी कि भक्ति की तरफ, प्रभु की तरफ जो होता है, गॉड की तरफ हमारा एम्फेसाइज ज़्यादा होता है और हम क्या करते हैं, भक्ति में लीन हो जाते हैं, भक्ति yoga होता है। कर्म yoga यानी कि yoga ऑफ एक्शन, हम किस तरह के कर्म करते हैं, किस तरह के एक्शन करते हैं, हम क्या कंडक्ट जो है उसको फॉलो करते हैं, कौन से रूल रेगुलेशन लगाते हैं अपनी लाइफ के को जीने के लिए। उसके बाद है तंत्र yoga जो कि साइकोफिजिकल से के साथ डील करता है, यानी कि तंत्र मंत्र जो आप लोगों ने सुना होगा कि किस तरह से अपने माइंड और बॉडी को दोनों को साथ में लेते हुए सेंसेस को यूज़ करते हुए किस तरह से अपने बॉडी पर कंट्रोल करें। उसके बाद मंत्र yoga जो कि स्पोकन वर्ड्स पे डिपेंड करता है, ठीक है। ये जिस तरह से आप लोग हमारे स्कूल्स में भी कराया जाता है बच्चों को मंत्रा yoga, सुबह सुबह जो गायत्री मंत्र कराया जाता है, ठीक है। उसके बाद है हाथ yoga. ये क्या होता है, फिजिकल प्यूरिफिकेशन, यानी कि लास्ट में बिल्कुल अंत में जो समाधि है, बिल्कुल फिजिकल और मेंटल अपना कंट्रोल है, यानी कि जो राज योग होता है वहाँ तक पहुँचने के लिए उससे पहले क्या करना पड़ता है, फिजिकली अपने तन और मन को क्या करना पड़ता है, प्यूरिफाई करना पड़ता है, साफ करना पड़ता है। उसके बाद हम कहाँ पहुँच जाते हैं, राज yoga, जो कि बहुत सबसे हाईएस्ट yoga होता है। फिजिकल और मेंटल कंट्रोल हो जाता है एक इंसान का उसकी बॉडी पर और उसकी माइंड पर। ये ब्रांचेस होती हैं yoga की। Bring liberation from all pain and suffering. तो अल्टीमेट एम क्या है कि सभी दुखों से और सभी दर्द से मुक्ति पाना ही क्या है, yoga का मेन एम है। और इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट होते हैं जिसके बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हैं, तो इन बातों को ध्यान रखना। जो डिफ्रेंशिएशन है इनके बीच में कि संख्या में है जो 25 एलिमेंट्स है, इसमें एक और एलिमेंट ऐड हुआ है that is known as yoga. और ये सेवन इसके योगाज हैं जो ब्रांचेस हैं yoga की, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। और yoga philosophy क्या कहती है कि रियलिटी अनचेंजिंग है, अनमूविंग है, और इनका अल्टीमेटली एक ही एम है कि मोक्ष को प्राप्त करना है। किस तरह से, यानी कि दुख और दर्दों को दूर कर कर। तो ये अल्टीमेट एम होता है yoga का। उसके बाद हमारी लास्ट फिलोसफी बचती है जो इंडियन स्कूल्स में है हमारी इस्लामिक फ़िलोसफी, जिसको हम नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट करेंगे कि इस्लामिक जो education है उसका एरिया क्या है, कौन-कौन सी उनकी टीचिंग है, क्या उनकी एपिस्टेमोलॉजी है, क्या एक्सियोलॉजी है, इसके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। होप आप सबको समझ आ रहा है जो भी हम डिस्कस कर रहे हैं, जितनी भी अब तक हमने फ़िलोसफी की है आपको अच्छे से समझ आई होंगी। अगर नहीं आई है, कहीं पर भी आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं। और अगर एंजॉय कर रहे हैं तो जिनको भी रिक्वायरमेंट है अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए वीडियो को, और जिस भी टॉपिक पे आप मेरे साथ डिस्कस करना चाहते हैं तो उस टॉपिक को कमेंट बॉक्स में बताइए मुझे, ताकि हम उस टॉपिक को भी लेकर आप लोगों के साथ डिस्कस कर सकें। जब तक bye and thank you for watching.